फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल pharma MCQ में। देखिए, हम लोग जो है Drug inspector के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे थे और ये जो क्वेश्चंस हैं ये आपके जो Gpat का एग्ज़ाम होना है और असम में Drug inspector का एग्ज़ाम है, महाराष्ट्र का भी एग्ज़ाम है, गुजरात में भी है और डिफरेंट डिफरेंट आपके फार्मा कॉम्पिटिटिव जितने भी एग्ज़ाम्स हैं सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, क्योंकि MCQs जो होते हैं रिपीट होते रहते हैं। ओके, तो अगर आप लोग चैनल पे नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनके नोटिफिकेशंस आप लोगों को मिल सके। देखिए, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन आपका, which one of the following is not a rapid acting insulin. Rapid acting insulin कौन सा नहीं है? देखिए, रैपिड एक्टिंग इंसुलिन होते हैं, इनको अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन भी बोलते हैं। इसमें आपके आते हैं insulin lispro, aspart and glulisine. Okay, देखिए इंसुलिन की प्रिपरेशंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनके ऊपर काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है इंसुलिन की प्रिपरेशंस के ऊपर। रैपिड एक्टिंग में आपसे पूछा कौन सा नहीं है, देखिए लिस्प्रो आता है, एस्पार्ट आता है, ग्लूलिसाइन आता है, लेकिन ग्लार्गिन जो है ये लॉन्ग एक्टिंग प्रिपरेशंस में आता है, glargine, degludec, protamine zinc insulin. Okay, option जो है आपका डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, which one of the following is the only life saving measure in the case of anaphylactic shock. Anaphylactic shock में क्या देंगे? देखिए बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, काफ़ी बार रिपीट होता है ये क्वेश्चन। ऑप्शंस देख लीजिए, intravenous hydrocortisone, intravenous adrenaline, intravenous chlorpheniramine maleate या इंट्रावेनस ग्लूकोज सलीन। तो जो ये एनाफाइलैक्टिक शॉक में हम एक ही नाम पढ़ते हैं, क्या ऑप्शन बी हो जाएगा, इंट्रावेनस एड्रेनालिन। नेक्स्ट है, which one of the following is not a low molecular weight heparin. Low molecular weight heparin में कौन सा नहीं आता ये बताना है। देखिए सारे पैरिन वाले आते हैं इसमें, लो मॉलिक्यूलर वेट हिपैरिन में पैरिन वाली ड्रग्स आती हैं जिनके पीछे पैरिन लगा होता है। देखिए इनोक्सापैरिन आती है, लैप्यूरिडिन नहीं आती, ठीक है, रैवीपैरिन और परनापैरिन आती है। ऑप्शन बी हो जाएगा आपका, लैप्यूरिडिन को छोड़ के बाकी तीनों जो है लो मॉलिक्यूलर वेट हिपैरिन्स हैं। Okay, next low molecular weight heparins के एक बार और नाम देख लीजिए, enoxaparin, reviparin, nadroparin, dalteparin, pamparin, adriparin, fondaparinux, ठीक है, फोंडापेरिनक्स में अलग है, बाकी सब में पैरिन आता है लास्ट में। ओके, नेक्स्ट है, which of the following is a phase second drug metabolizing reaction. Phase second में कौन सी आती है? देखिए फेज सेकंड, फेज जो फेज सेकंड होती है वो उसमें आपकी कॉन्जुगेशंस रिएक्शंस आती हैं, सिंथेटिक रिएक्शंस आती हैं। ओके, देखिए ऑक्सीडेशन, हाइड्रो एसिटाइलेशन, हाइड्रोलिसिस, रिडक्शन। देखिए फेज़ वन जो होती है वो नॉन सिंथेटिक होती है रिएक्शंस, उसमें आपकी oxidation, reduction, hydrolysis, cyclisation, decyclisation आती है फेज़ वन में। ओके, बाकी के फेज़ टू में आती है, एसिटाइलेशन हो गया आपका, कॉन्जुगेशन हो गया, ग्लूकोरोनाइड कॉन्जुगेशन हो गया। ओके, ऑप्शन बी आपका एसिटाइलेशन हो जाएगा जो फेज सेकंड के, बाकी तीनों जो है phase first one drug metabolizing reactions में आती हैं। ओके, नेक्स्ट है which one of the following drug is an aromatase inhibitor. Aromatase inhibitor कौन सा है? देखिए एरोमेटेज इनहिबिटर में हम लोग पढ़ते हैं लिट्रोजोल और एनास्ट्रोजोल, दो ड्रग पढ़ते हैं ना। अभी ऑप्शन में देख लीजिए, रेलोक्सिफिन दिया है आपको, लिट्रोजोल, क्लोमिफिन, माइफप्रिस्टोन। आंसर कर देंगे आप लिट्रोजोल, बिल्कुल सही। ओके, नेक्स्ट है pyrazinamide is used for the treatment of which one of the following disease. Pyrazinamide कौन सी डिजीज के लिए यूज करते हैं? देखिए ऑप्शंस में एड्स दिया है, मलेरिया, डायबिटीज और ट्यूबरकुलोसिस। ट्यूबरकुलोसिस के लिए इसको यूज करते हैं पायराजीनामाइड को। First line anti tubercular drug में आपका पायराजीनामाइड आता है। ओके, ट्यूबरकुलोसिस के लिए हो जाएगा ये पायराजीनामाइड। और first line anti tubercular drug में आप लोग पढ़ते हैं रिफाम्पिसिन आता है, आइसोनियाजिड आता है, पायराजीनामाइड, इथेम्ब्यूटोल और स्ट्रेप्टोमाइसिन आता है। ओके, ध्यान रखना इसको। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है क्लैवुलैनिक एसिड is, देखिए inactivate bacterial beta lactamase, potent inhibitor of peptidoglycan synthesis, specific for gram negative bacteria, inhibitor of fifty S ribosomal subunit. देखिए क्लैवुलैनिक एसिड, सल्बैक्टम, टैजोबैक्टम ये आपके बीटा लैक्टमेज इनहिबिटर होते हैं। ओके, बीटा लैक्टमेज इनहिबिटर में आते हैं आपके clavulanic acid, sulbactam, tazobactam. Answer हो जाएगा option A inactivate bacterial beta lactamase. Okay, bacterial beta lactamase को क्या करेंगे, इनएक्टिवेट करेंगे। ओके, नेक्स्ट है which one of the, which one of the cardiac glyco aglycone contain aldehyde group in its structure. देखिए ये कार्डिक ए ग्लाइकोन के आपको एग्जांपल्स दिए हुए हैं, किसमें जो है आपको एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है वो आपको बताना है। देखिए सिलैरिन ए, डिजिटॉक्सीजेनिन, डिजॉक्सीजेनिन, स्ट्रोफेंथ्रिडीन। देखिए स्ट्रोफेंथ्रिडीन का स्पेशल करेक्टरिस्टिक होता है, इसके अंदर ये C H O aldehyde group C ten position पे प्रेजेंट होता है। ओके, आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा स्ट्रोफेंथ्रिडीन। नेक्स्ट है which one of the following drug use in the treatment of diabetes does not contain heterocyclic nucleus. ठीक है, देखिए डायबिटीज़ के ट्रीटमेंट में जो ड्रग देते हैं आपको दिए हुए ग्लाइब्यूराइड, सारे आपके ओरल हाइपोग्लाइसिक, जो ओरल हाइपोग्लाइसेमिक्स में सल्फोनाइल यूरियाज में आप लोग पढ़ते हैं ना, ग्लाइब्यूराइड, ग्लिम्पिराइड, ग्लिपिजाइड, रैपाग्लिनाइड अलग कैटेगरी की है। ठीक है, देखिए तो इसमें जो है हेटेरोसाइक्लिक न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं है, किसमें नहीं है, ये आपका ग्लिबन क्लेमाइड में नहीं होता। ग्लिबन क्लेमाइड को ग्लाइब्यूराइड भी बोलते हैं। ओके, ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, इसमें जो है कोई भी हेटेरोसाइक्लिक रिंग प्रेजेंट नहीं है, बाकी तीनों में होती है। ओके, ऑप्शन ए हो जाएगा। Next an amino acid which give a yellow PPT in xanthoproteic reaction. अभी मैंने अमीनो एसिड के टेस्ट का भी एक वीडियो बनाया था, आप वो देख लेना, उसमें आपको बता रखा है ज़ैंथोप्रोटिक जो रिएक्शन होती है ये कौन से अमीनो एसिड के लिए होती है, तो ये होती है किसके लिए? एरोमेटिक अमीनो एसिड के लिए। किसके लिए? एरोमेटिक अमीनो एसिड के लिए होती है ये। एरोमेटिक अमीनो एसिड में आप लोग पढ़ते हैं फिनाइलएलेनिन, टायरोसिन और ट्रिप्टोफन आता है। ओके, अभी आपके ऑप्शंस में आप फटाफट से आंसर निकाल देंगे। टायरोसिन आपका बिल्कुल सही ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, ज़ैंथोप्रोटिक रिएक्शन में याद रख लेना ये येलो प्रेसिपिटेट आते हैं। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, levodopa is usually given with carbidopa. ठीक है, लीवोडोपा को किसके साथ देते हैं? कार्बिडोपा के साथ। इस कॉम्बिनेशन को बोलते हैं कोकैरल डोपा। ठीक है, for the treatment of parkinsonism disease, Parkinson's disease में जो होता है लीवोडोपा को देते हैं किसके साथ? कार्बिडोपा के साथ। ओके, तो क्यों देते हैं ये बताना है। देखिए कार्बिडोपा जो है ये आपका पेरिफेरल डीकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर होता है। ओके, क्या होता है? पेरिफेरल डीकार्बोक्सिलेज इनहिबिटर। जो पेरिफेरी में लीवोडोपा का डीकार्बोक्सिलेशन होता है उसको ये इनहिबिट करेगा कार्बिडोपा, इसलिए लीवोडोपा को कार्बिडोपा के साथ देते हैं। ऑप्शन देख लीजिए, it cross blood brain barrier, it inhibit MAO A या माओ बी को इनहिबिट करता है, या it inhibit dopa decarboxylase in peripheral tissue. ठीक है, बिल्कुल सही है, पेरिफेरी में क्या करेगा ये? डोपा डिकार्बोक्सिलेज को इनहिबिट करता है। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, which one of the following comes under type one glass use for containers. तो टाइप वन में कौन से ग्लास आते हैं? Soda lime treated glass, borosilicate glass, soda glass या soda lime treated and borosilicate glass. देखिए टाइप वन में आपके हाईली रेजिस्टेंट बोरोसिलिकेट ग्लास हम लोग पढ़ते हैं, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, when menthol and camphor are mix together they will form. Menthol और कैम्फर को मिक्स करते हैं तो क्या फॉर्म करेंगे? देखिए positive mixture, eutectic mixture, solid mixture या कोलॉइडल सॉल्यूशन। तो ये जो होता है यूटेक्टिक मिक्सचर फॉर्म करते हैं, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है paddle over disc is an USP. देखिए ये जो डिसोल्यूशन अपरेटस होते हैं ना, इनके ऊपर भी ना काफ़ी बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है, Drug inspector में, जी पैट में। ओके, तो इसमें देखिए पैडल ओवर डिस्क जो यूएसपी का कौन सा होता है अपरेटस वन, टू, थ्री या फाइव। पैडल ओवर डिस्क जो है यूएसपी का ऑप्शन डी हो जाएगा, अपरेटस फाइव होता है। ओके, क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट है, quickest quickest way of revealing capping and lamination problem in tablet is friability test, hardness test, weight variation test, disintegration test. अब इस क्वेश्चन का आंसर जो है आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पर नए हैं तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you.